हमारा शास्त्र का कैना है सत्ते मेवे जैते न नितम सत्ते न पंथा वीदातो देवियाना यानि सत्त की जीत होती है हमेशा सत्त की जीत होती रही है होती रहेगी सत्त कभी किसी से हारा नहीं है और ना सत्त का मुकाबला असत्त के मानने वालों से होना संब्व है इसलिए सत्त ही सरोपरी है सत्त को मानना चाहिए मानव मातर के लिए सत का ग्रंट करना और आसत को चोड़ना ये मानव मातर के लिए इसमें सरवदा उद्दत रहने की बात रिशी ने कही है अब यह उसी सच्चाई को सुनिये घनेश दाजी से अखंड आर्यवरत था जा अमरे रिशी महारशी ने हमें उपदेश दिया ओम तच्छता ब्रह्मनो दुतिय परावदे वैवस्चत मनमंतरे जंबो दीपे भारत खंड आर्यवरत अंतर गते दोस्तों यह हमारा जो आर्यवरत था आज यह हमारा आखंड भारत है तो हमारी जो भारत के सव्व्यता है जो सनस्कृती है यहां हमें प्रेम से जीना सिखाती है कोई किसी के पास अगर दलिल है तो वह हमारा समने लाए किसी को परमपिता परमात्माने मुसल्मान इसाई ख्रिस्चन जेनी बोधी बना के नई भेजा प्रानी मात्र को यहां भेजा गया जो स्रिष्ट प्रानी मानव कहलाते हैं यहां दोस्तों काप्रा पहनने का नाम ही मानव नहीं है मानवता पर अच्रन करना मानवता को अच्रन में लाना ही मनुष्य का कर्तब होता है और अगर मानव जनम मिलने की बात दी ये नहीं करेंगे तो आप मानव कहलाने की अधिकार नहीं है परमपिता परमत्मा इश्वर के संतान कहलाने में आपको कोई अधिकार नहीं है उनकी गुनों को जो धारन करें जो इश्वर की गुनों को धारन करें वही मानव है अगर उनकी गुनों को धारन नहीं करता तो मानुख कहलाने की अधिकारी नहीं है अगर आज कोई बेटा अपनी पिता जी की बात नहीं सुनता हो तो पिता जी भी उसको वहिश्कार कर देते हैं कि ये मेरे पुत्र नहीं है इसी तरह से ये बात है कि अगर परमपिता परमात्मा की गुनों को धारन करेंगे तो वो मनुष्य कहलाने की अधिकार है हमारे यहां कोई भेदभाव नहीं है किसी रिशी मुनी ने भेदभाव नहीं कराया हमारे यहां मानो मात्र की कल्यानी बानी कल्यान के लिए है अगर ये सब की उपर लागू हो जाए तो हमारी सभ्यता हमारी जो भारत की सनस्क्रीती है ये विश्यो भर में इसको लागू कराना हमारे लिए संबब होगा अगर सब इसको आच्रण में लाए सब भारत बस इसको माने लेकिन दोस्तों जहां जाती विशेश, वर्ग विशेश, संप्रदाई के लिए कुछ-कुछ बाते आई हैं जहां तक मैं जानता हूँ भाजरत मुहम्मद सहाब ने 27 लड़ाईया लड़ी अपनी जीवन में 27 लड़ाईया लड़ने की बाद उन्होंने चार दात तुड़वा बैठे अपने लड़ाई में जंग में क्यों दुनिया को मुसलमन बनाना था काफिर और मुमिनों के खिलाफ जिहाद करना था तो उन्होंने लड़ाईया लड़ी अपनी दाद भी तुरवा बैठे फिछले दिनों भी आपने देखा फ्रांस में क्या हुआ आज भी मैं इनी बातों को दोराते हुए आप लोग के समने दो बात में रखना चाता हूँ जहां बात बात बे इसलाम बाले बोलते हैं जानना एक जानना ये मानव विरुत कारिये हैं ये मानवता नहीं है जहां आल्ला ने भेद भाव करा के सारी दुनिया को दो हिस्सों में बाता काफिर और मौमिन अगर आप इमामी मुझमिल को देखेंगे तो वहां भी साप आप आजाएंगे आमन तो बिल्ला इमान लाता हूं मैं आल्ला पर इमान लाता हूं मैं आल्ला पर आल्ला को विश्वास करता हूं वह मलाइकती मैं मानता हूं उनकी फरिष्टा को उकुत भी ही मानता हूं मैं आल्ला की किताबों को और रसूल ही उनकी रसूलों के मैं मानता हूं रसूलों को आखरी मानताओं में आखिरत की दिन को तो अगर दोस्तों यही सारी बातों पर आप अचरन करेंगे तो आप इमानदार है अगर आप इनी बातों को नहीं मानते इन बातों को जुटा मानते है तो आप इमान की दारे में आई नहीं सकते आप इमान के लाएंगे तो अगर जहां अल्ला ने बोला इंशाल्ला इंशाल्ला बाद बाद पे इसलाम वाले भाई बोलते हैं जो इंशाल्ला इंशाल्ला के मने क्या है अल्ला ने चाहा तो माशाल्ला हुकान वाला मिया शाला मिया कुन अल्ला जो चाता है वही होता है अगर हजरत मुहम्मद सहाब की चारदा टूटी या अल्ला ने चाहा ही होगा चाहा या नहीं चाहा मेरा सवाल इसलाम जगत से ही है कुरेशी का साई नासिर सुन ले मेरी बात बस इसी बात का जवाब दे देना कि मुहमत सहाब की जो चार दाठ टूटी थी अल्ला ने चाहा या नहीं चाहा अगर अल्ला ने नहीं चाहा तो उनकी मनमानी हो गई अगर मुहमत सहाब की मनमानी हो गई तो उन्होंने तो ये जुटा संदेश दिया और दोस्तो परमात्मा का ग्यान परमात्मा की बाते इश्वर की बाते लाने के लिए अगर कोई बेक्ती विशेश की जरूरत परे जब मुहम्मत को अल्ला ग्यान दे रहे हैं मुहम्मत से अल्ला बाते कर रहे हैं साथ वे असमान के उपर से अल्ला बात कर रहे हैं अल्ला को मानब चाहिए बात करने के लिए तो अल्ला सर्वयापी भी नहीं है अल्ला जर्रे जर्रे में अल्ला कन कन में अल्ला का निवास नहीं है परमपिता परमात्मा इश्वर कन कन में है वो इशा वस्मिदम सर्वम है लेकिन अल्ला कन कन में नहीं है अगर मेरा सवाल इसलाम वालों से ही है जो अगर अल्ला कनकन में है तो उनको जहन्नुम में भी होना पड़ेगा क्या अल्ला जहन्नुम में भी है मैं पुछता हूँ सारी इसलाम जगत से इसलाम जगत इस बात को मानने के लिए तयारी नहीं है कि Allay blood jeżeli isE46 andars दोनोवाते हमारी समाज में है कि स्वर्ध जो है about शूक बिशेश का नम है तेरे कर्म की वज़े से तुम्हें स्वर्ध पराप्त हुआ जो नरख तुम भोग रहे हो ये तुम्हारी कर्म के ही फल है तुम करम करोगे लेकिन फल तुम नहीं ले सकते ये परमपिता परमात्मा का उपदेश है ये प्रानी करम किये जा अवश्यम में भुक्तियब्वम कृताम करम शुभा शुभम अवश्य ही भोगना है करमों की फल इसका प्रूप है तो दोस्तो मेरा कहना ही है जहां स्वरगार नर्क तुमारे करम के हिसाब से है तो क्या अल्ला जन्नत में तो हो सकता है लेकिन जन्नम में अल्ला है मेरा सवाल नहीं है ना सिर्कुरेशी जवाब दे देना मेरी सवाल का और दोस्तो देखिए जहां ये अरब आरब में जाते हैं ये आरब की बाते हैं भारत की संस्किती नहीं है ये धरम शब्द किसी भी भाषा में मिलना मुश्किल है ये बस आया है तो भारत के संस्कृत का ही एक मात्र ये लफज है धरम इसके सिवा धरम कहीं होना संबब नहीं है मैंने कल भी बोला था उन्यूवर्सल लो अगर धर्म है, धर्म अगर सब के उपर लागू हो तो इसलाम सब के उपर लागू नहीं हो सकता यह धर्म नहीं होगा, यह धर्म कहलाना भी मुर्क तके सिवा कुछ नहीं है और देखिए जहां अल्ला मुहम्मद साब को उबदेश सुना रहे हैं तुम ये करो ये करो वो करो तो मुहम्मद साब ने ऐसी किया दुनिया में आज फसाद हो रही है किसके लिए हो रही है बस इस कुरान के आयत की वज़े से हो रही है इसलाम मानता ही नहीं है कि दुसरे कोई धरम है एक इसलामी धरम मानता है इसलिए इसलामिक शिक्षा जो है वो कटरवादिता की है वो कटरवादिता की है वो किसी को नहीं मानता वो आपने में ही मानता है दुसरे और देखना ही नहीं चाहता है अगर हमने हर दम एक पक्ष को देखा, दोनों पक्ष को हमने कभी देखना नहीं चाहा, आज हम दोनों पक्ष को देख रहे हैं, दोनों पक्ष को मिला रहे हैं, जहां हम देख रहे हैं कि बराबर कहीं नहीं है, हिंदू मुसल्मान में ये बाइबेल, कुरान, पुरान और बे कलामुल्ला सित करना चाते हो आओ समने कुरान को कलामुल्ला सित करना अंधकार में प्रकाश को ढूना रात में भी दिन होना सम्भब हो जाएगा अगर कुरान को कलामुल्ला सित कर दोगे तो जहां अल्ला ने बोला बिस्मिल्ला यरख्मान रहीम शुरू करता हूँ मैं अल्ला के नाम से कुरान ही इसका प्रमान है कि इस अल्ला से भी बर्कर के कोई और अल्ला है जो ये अल्ला बोल रहा है उस अल्ला के लिए ओ आल्ला परम पिता इश्वर परमात्मा ओम है इस बात को समझो इसलिए हम बुला रहे आओ सामने आओ सामने आओ तो बात बनेगी नहीं तो हमारे उपर बात मत करो कुरेशे सुन ले कान खुल के सुन ले तो तो इसलाम का प्रचार नहीं करता है कि तू फसेगा तू अगर इसलाम का प्रचार करेगा तो मैं उसी पर तुझे पगड़ोंगा तु इसलाम का प्रचार करना तेरे लिए संबब नहीं होगा कसाई तु इसका प्रचार नहीं कर सकता है तेरे में उकद नहीं है दोस्तो जहां इतनी गलत गलत बाते मानो मात्र की कल्यान के लिए नहीं है, मानों मात्र की अच्छाई के लिए कोई बात नहीं, ये कवीला की संस्कीती है, इसको लेके आज हमारे दुनिया में कितनी फसाद फिली हुई है, जिसके कारण अगर आप हर जगा देखेंगे, हर तरफ तबाई मची है, एक मात्र ये कुरान को लेके, इसलिए हम मत करो, अगर तुमारे सच्चा है, तो हम मानने के लिए तयार है, आओ हमें समझाओ, पिछले दिनों भी आपने देखा, एक आका भाग गया, एक आका इसलम का भागा हुआ है, ये सामने तो आनाया उसका संभभी नहीं था, भाग गया ये, ये तो आरबी का स्कोलर भी नह भी नहीं था, अरे उससे अच्छा तो हम जानते हैं, ये तो आरबी का स्कोलर भी नहीं है, मुन्ना भाई है, मुन्ना भाई भाग गया, बना के सब को, बेद से मुहम्मत को दिखा रहा था, जहां बेद में वेक्ति विशेष का नाम आना संभभी नहीं है, कल्यानी बानी ह तो हमारे रिशिवर ने हमें यहीं उप्तेश देते हुए हमें समझाया, कि अनेक रास्ता सही नहीं है, ना ना पंथा बिधत आया ना है, अनेक रास्ता सही नहीं है, अनेक रास्ता ठीक नहीं है, केवल सच्चा सही रास्ता एकी है, जो बेद है, मानो मात्र के कल्यान के ल केवल और केवल बेद है सनातन धर्म है जहां मनु महाराज ने मनुस्मीती में भी दस लक्षन गिनाते हुए उन्होंने कहा धृती शमा दमो अस्तेयम सोच मिंद्रिया निग्रिया धीर विद्ध सत्तम अक्रोध शकम धर्म लक्षनम हमारे रिशिवर ने भी अगर बेद की ब और यह समाज के हमें सचे रास्ता दिखाया उन्होंने लेकिन यह हमारी जो रिशिवर में जो गुन है यह किसी में भी मिलना संभब नहीं है किसी में भी मिलना संभब नहीं है हमारे रिशिवर ने पक्षपत कभी नहीं कराया सबको अपना समझो सबको अपना मानो सभी दो लोस्तो नमस्ते